जिनों ने एक से एक वेराइटी के एक से एक चौका देने वाले, आपको आश्चरय कर देने वाले, आपको नम कर देने वाले, सब्ध कर देने वाले घुटाले की हैं। उन सब घोटालों का एक बहुत बड़ा जहरीदा जो मिक्स्चर है त्यार हो चुका है वो है इंडी गटबंदरी उसमें ऐसा कोई भी इंसान नहीं है जिस पे कोई घोटाला या किसी तरह का कोई स्कैम रिजिस्टर उसके नाम पर नहीं है और दूसरी तरह है हमारे यशर्ष्वी पथान मंत्री जी की करमर्था, निष्ठा, त्यार, परिश्रम, सत्यवादे, धर्म, परचन्ने वाले परंपरा भारतिय जन्तापार्णी की परंपरा तो इस धर्म योगत्यूत में अब हमें हिस्सा लेना है और दोस्तों एक जमाना था जब भारत को जाना जाता था एक फ्रष्टाचार का एक पूरा दान दरा से समझा जाता था ओबन में कचड़ा फैगा हुआ है, खुले में शौच करने वाले लोग दुनिया की सबसे फ्रष्टाचारी देश इस तरह से हमें दुनिया में समझा जाता था और ये शर्व सार करते में वाली बात है, कुछ ऐसे ही हमारे जो पॉलिटीशन्स देखनिया के सामने उन्होंने कुछ ऐसी अपने उलहरूं रखे भी जिनसे उन्होंने उन्होंने ऐसा कहा और आज का दिन देखिए, आज हम भारत को किस तृष्टी से दिखा जाता है, ये वही भारत है जहां आज 2014 तक जहां मात्र 98,000 किलोमेटर के हाइवेज बने हुए थे लेकिन सिर्फ पिछले नौ वर्षों में, चुरुंचा हजार से भी जादा किलोमेटर के हाइवेज बन चुके हैं एक वक्त था जब हमारे प्रधान मंत्री कहा करते थे, कि मैं क्या करूँ, देश में इतने करप्शन है, मैं एक रुपया पेचता हूं गरीबुर्दक, उंदक मात्र जो है, दस पैसे पहुंच पाते हैं तो भही आप उसके बारे में कुछ करते क्यों नहीं हैं। आप प्रधान मंत्री आपके कुछ करना चाहिए ना, मैं कुछ किया नहीं। हमारे जो प्रथान पंत्री में रिंक्रमोती हैं, जैसे कि उन्होंने सब्था संभाली, सबसे पहले उन्होंने पचास करोड से भी जादा लोगों के अकांट्स खो लेए अब बीच में कोई भी चॉलिय नहीं है, सीधा पैसा, अगर वो एक लाकुपे बेजते हैं, तो एक का एक लाकुपे गरीब के पास महुचता है, वो उनकी इच्छा शिर्थी है, वो उनकी गरीबों के प्रती, उनका कर्मता है, उनका एक निश्था, उनका प्रेम है, कि वो स जितने भी घर बनाएं, आप मानेंगे कि अधिक तर घर उन्होंने महिलाओं के नाम की, क्यों? क्योंकि उन्होंने महिलाओं के सभिमान का भी फ्यार देखा, उन्हों बता है कि जब भी महिलाओं को कुछ मन मटा आप घर में होता है, तो हमेशा खा जाता है, तो मेनी घर से निकाल देगे। अरिक जो जन्दन खाते खोले गए वो महिलाओं के नापट खोले गए हैं। जाहे वो उच्वला से उनको जुले की समस्य क्लियर किये। जाहे उज्ञादा से एलिली लाइट्स की हो। हर दिन वो महिलाओं के तल्यान के बारे में शोट करते हैं। जिन्ता करते हैं। महिलाओं के बारे में नरेंद मोदीची सोचते हैं। उनका पत्ता इस देश को सिर्फ रोग मुक्त करने का नहीं है। सिर्फ करीबी मुक्त करने का नहीं है। मुझ आते हैं कि इस देश का वर हर इनसान वो स्वस्त भी रोग। उन्होंने कितने सारे जो दुनिया की सबसे बड़ी जीवन वीमा जो परियोजना है। आयुशमान का पांच लाख रूपे का इलाश मूफ दे रहे हैं। कितने सारे आयुशमान केंदर खोले गए हैं। जहां पर चोटे-चोटे से चेक अप से लेकर बड़ी-बड़े कैंसल के टेस्स किये जाते हैं। ऐसी कौन सी चीज नहीं है जिसका उन्हें ख्याव नहीं है। एसी कौन सी बात है जिसके बारे में वो सोचते नहीं है। अब Women Reservation Bill, जिसके तहए 30% महिनाओं को जो Reservation मिली है। उसके कारण मुझे यह स्टेज मिला है। आज उसके कारण आपकी मंडी की बेटी को यह स्टेज मिला है। और तुम आ कि भारत बेशा है। कि महिनाओं के सब्सक्राइब कि इतनी सारी प्रियोजनाय चली हुई है, मुफत राश्यम से लेकर, मुफत वैक्सीन से लेकर, कितनी मैं उनके बारे में, मैं कितनी आपको योजनाय बताओ, उस सुबह हो जाएगी अगर मैं आपको बताने लगों, लेकिन आपको ये जन जन पहुचानी है, क्योंकि प्रामिस करने वाले लोग, जनने वाले लोग, इस चीजों को गरीब गरीबू का पैसा खाने वाले लोग, इस चीजे देखते हैं और क्या करते हैं, हमने भी अनांस करती हैं, हम भी सब को बंद्रा सो रुपे हुफ में देगी, हमने भी अनांस करत उनको कैसे इस चल से कि शाया जागा है। आप बताएकिए कि जब आप केसी पर्योजना का हिस्सा होता है। उसमेड उसको नौन चुकिया जाता है। कि हवा में ये मिल जाएगा, वो उसमें मिल जाएगा। इससे तो उनको पूरे चरशे बटका रहे हैं। तो आप मेरे दोस्त, जो है, यह उमीद करती हूँ कि आप जन जन तक पहुंच करें, उनको अवेर करेंगे, कि उनके साथ कैसे थोके हो रहे हैं, उनके साथ कितना चलकपड हो रहा है, दोस्तों, मैं यह समझती हूँ कि हमारा जो मंडीक शेतर है, वो बहुत बड़ा है, ठीक मेरे जो मंदी के प्रती भाव है, मेरे जो लोगों की सेवा करने का मेरे मन में जो निश्ठा है, वो भाव आप लोगों तक लेके जाहेंगे, लोग उने भ्रमिद भी कर रहे हैं, कि यह वहां की रहने वाली है, आप लेके जाओगे उधर, क्या आप मुझे बताएगे, कि अगर देखा जाये तो जिनोंने मुझे ऐसा बोजा हो, वो लोग फूर तो रामपूर में रहते हैं, तो क्या वो कभी यहां पर अपना करना है थ और देखा जाये तो रामपांदी वाइनाथ से इलेक्शन लगते हैं, ईलेक्शन तो कोई कहीं से भी लग सकता है, वो बात नहीं है, या बात होती है आप की मंशा क्या है, तुम्हारी भावना क्या है, तुम्है नहीं लोगों को सब करने कि आपकी सच म empпов 수िआ है आपको बस जीत जाने के लिए यादुरा मीडिया में लाइन लाइन में उसकी मुझे कोई कभी नहीं है मीडिया की लाइन लाइन की मेरा अपना भी प्रोफेशन है मैं जो यहां पर आई हूँ तो मैं अपना सब छोड़ कर इसे भाग से आई हूँ और मुझे यकीन है कि मुझे पूल विश्वास है कि मुझे ये मौका मिलेगा क्युक्कि दूपाओं को मौका मिलना चाहिए नए लोगों को मौका मिलना चाहिए हमें परिवार बाद और वही पुरानी सोच से बिगन कर नए लोगों को मौका देना चाहिए और फिर आप देखी और आप खुद अपने लेजाय कीजिए, खुद अपने आप मिलने लीजिए, क्या आप को जैसे हमारे परधान मंतरी जी खहते हैं, मैं परधान मंतरी नहीं हूँ, मैं परधान सेवक हूँ, तो आप खुद ये बिश्चे करिए, खुद ये विचार कि आपको मैं आपकी सेवत का काम कैसा लगा धन्यवाद